बैसा बज़ेदेगबन की most much awaited movie सैतान movie का trailer आज आपको देखने को मिल जाएगा लेकिन कब मिल जाएगा बैसा फिलाल तो अभी officially timing announce नहीं करी गई है good versus evil की जो लड़ाई दिखाय जा रही है मलब बुराई के ऊपर अच्छाई की जो जीत बताय जा रही है यह trailer कितना ज़्यादा promising होने वाला है कितना ज़्यादा trust build up करके जाएगा connectivity लोगों से कितनी set करके जाने वाला है और previous जो movies रही है अजय देख बनकी उससे भी comparison कर लेंगे कि भाई यह trailer में क्या दम हो सकता है और इस time पर इस trailer की hype बन रही है या नहीं बन रही है movie cover release हो जाएगी trailer को certification कैसे मिला है बहुत सी बात ही है सभी चीजों पर बात करेंगे अभी एक आद मिनट में लेकिन उससे पहले क्या करना है वीडियो को एक like नहीं हो तो चैनल को subscribe जरूर करना है तो चलिए शुरू कर देंब भाई साब सैतान movie हमें अगले महिने 8 मार्च को देखने को मिल जाएगी जिसका trailer को UA certification से नवाज दिया गया है जो आज हमें 22 तारिक को या 22 फरवरी को देखने को मिल जाएगा trailer की length होने वाली है 2 मिनट 29 सेकेंड की तो भाई साब fine length जहां से हमें कम सकम ये पता लग जाएगा कि भाई movie में आखरी मिलने के अवाला है और यहां से ये अजंसन अंग prediction सेट हो जाएगी कि movie में वाकई दम है या नहीं है भाई साब literally बोलना हूँ आर मादवन के character के लिए आर मादवन जो role play कर रहे है evil role भाई उसके लिए बहुत ज्यादा excited हूँ मैं personally क्योंकि trailer से पता लग जाएगा कि आर मादवन के character में कितना दम होने वाला है क्योंकि अभी तक भाई ये movie अजे देवगन की है hero वही है लेकिन face आर मादवन को face करके इस movie को बेचा जा रहा है इस trailer को छोड़ी छोड़ी चीजे आर मादवन को face करके बेचा रहा है तो समझ लो कि trailer में जब इसका part आएगा और जब ये पूरी movie में जो अपना पूरा talent बिखेर के सामने देगा तो कितना ही मज़ाएगा तो लिटरली excitement है इस बंदे के लिए और trailer के लिए लेकिन trust issue में गड़बड वहां हो रही है क्योंकि director का नाम जो इसमें जोड़ रहा है वो विकास बहल है जिन्होंने अभी ताजी तादी टटी गनपत नाम की हगी है और उससे सभी लोग वाकिव हैं दूसरा trust issue एक और गड़बड यहां है कि भाई साब ये movie remake होने वारी है गुजराती movie वस्की लेकिन इन सारे trust issues को गड़बड जो चल रहे है इस गड़बडा करते हैं बात रही remake की तो ऐसे बहुत से content हम इनके देखकर आ चुके हैं ले लिए बहुला movie ले लिए जो एलसी यू connection की कैथी कैथी का जो remake था भूला वह एलसी यू connection की बही अलग हाइप छोड़ के जाते हैं लेकिन जहां पर बहुला नाम आ जाता है वहां अजर देखब कीने खोगी भी तो दमदार होने वाली है क्योंकि अजय देवगन बिलकुम्zar फ合 to no comparison कोर लेते हैं थोड़ा पुराने ट्रेलर से क्योंकि इस टाइम पर इस ट्डब॑ हीड़ी है बिल्कुल भी हाइप नहीं है भोला के ट्रेलर से अगर कंपारिजन करें तो भोला मूवी के ट्रेलर ने 55 ट्रेलर को कितने व्यूज मिल सकते हैं 24 गंटे में ही और इस ट्रेलर को कितने व्यूज मिल सकते हैं मैं वान के चल रहा हूं कि 24 गंटे के अंदर अंदर 20 मिलियन व्यूज तो आही जाने चाहिए क्योंकि जिस हिसाब का इसमें हाइप चल रहा है और लाइप ट्रेलर के रिए बतागी जरू जाना नीचे कोमेंट लूज और बाकी मिल तेकली वीडियो पर चाहिए